रात को सोने से पहले इस जादुई औषधि का एक चम्मच अपने मुंह में रखिए और फिर देखिए आपके शरीर में होता है क्या। दोस्तों, आधी रात में नींद खुल जाना या नींद न आना बहुत अधिक कष्टदायक और निराशाजनक होता है। और दुख की बात यह है कि आजकल हर कोई इस बीमारी से पीड़ित है। आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी में इतना ज्यादा दिमागी तनाव बढ़ गया है कि दिमाग को रिलैक्स करने का मौका ही नहीं मिलता और जिसकी वजह से हमारा पूरा शरीर बीमारियों का घर बन जाता है और हमारे शरीर में तरह तरह की बीमारियां पैदा हो जाती हैं। और दोस्तों, इन्हीं में से एक बीमारी है अनिद्रा की या नींद न आने की बीमारी। और दोस्तों, आपको इस अनिद्रा की बीमारी को बिल्कुल हल्के में नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये एक बीमारी आपके शरीर की सैकड़ों बीमारियों का कारण है। एक तो जो व्यक्ति अनिद्रा से परेशान होता है उसका अगला पूरा दिन बेकार जाता है, किसी काम में मन नहीं लगता। और दूसरा, इस अनिद्रा के कारण उसका पूरा शरीर बीमारियों का घर बन जाता है, उसको तरह तरह की बीमारियां लग जाती हैं। लेकिन दोस्तों, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा चमत्कारिक नुस्खा लेकर आए हैं जो आपकी इस बीमारी से आपको हमेशा के लिए मुक्ति दिला देगा। और दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए जिस सामग्री की आवश्यकता है वो भी आपको अपनी किचन में ही मिल जाएगी, यानी कि आपको बाहर से कोई सामान लेना नहीं है और अनिद्रा भी दूर भाग जाएगी। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आपको आज ही इस नुस्खे को अपनाना चाहिए। दोस्तों, इसमें हम दो चीजों का प्रयोग करेंगे, पहला नमक और दूसरा चीनी। दोस्तों, ये दोनों शरीर में हार्मोन्स को कंट्रोल करते हैं और कोशिकाओं के द्वारा भोजन के पाचन में मदद करते हैं। ये सेल चार्ज के रूप में, कार्य के रूप में ग्लूकोज माइटोकॉन्ड्रिया के लिए आवश्यक है। ये शरीर को ऊर्जा और सोडियम बैलेंस करने में मददगार है। इसके अलावा शक्कर शरीर के लिए एक संदेश भेजता है कि यह अब तनाव हार्मोन्स रिलीज करने की जरूरत नहीं है और ऐसी स्थिति में है कि आप बिल्कुल रिलैक्स फील करते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इस नुस्खे को बनाने के लिए आवश्यक सामग्री के बारे में। आवश्यक सामग्री: दो tablespoon pure pink Himalayan sea salt, दूसरा दो टेबलस्पून ऑर्गेनिक ब्राउन शुगर और पांच टेबलस्पून हनी। अब जानते हैं नुस्खे को बनाने की विधि। इन सभी औषधियों को एक कांच के बर्तन में भरकर अच्छी तरह से मिला लीजिए और सोने से पहले एक चम्मच अपने मुंह में डाल लीजिए और आपको तुरंत नींद आ जाएगी। लेकिन दोस्तों, जिन लोगों को शुगर या बीपी की बीमारी है वो इसका सेवन ना करें। तो दोस्तों, आप भी इस नुस्खे का प्रयोग करके अपनी इस अनिद्रा की बीमारी से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।